दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम जानेंगे कि अगर आपकी भी कोई pli की पॉलिसी है तो हम उसका Income Tax Certificate किस तरह से डाउनलोड कर सकते हैं। यानी हम उस सर्टिफिकेट में जो income tax का सर्टिफिकेट हम डाउनलोड करेंगे उसको हमारे को जो है टैक्स भी छूट भी मिलेगी। तो आप अगर आपकी भी कोई pli की पॉलिसी है तो वीडियो में बताए हुए तरीके से आप भी अपना जो PLI Policy का टैक्स सर्टिफिकेट डाउनलोड करें, वह टैक्स में छूट पाएँ। तो इसके लिए आप बने रहिए आपके अपने यूट्यूब चैनल Tech Yadav के साथ। दोस्तों, आपको अपनी pli का टैक्स सर्टिफिकेट डाउनलोड करने के लिए आपके पास जो भी ब्राउज़र हो, चाहे आपके पास फ़ोन हो या फिर लैपटॉप हो, आप जो भी यूज कर रहे हो, इसके सर्च बॉक्स में जाके pli को सर्च कर लेना है। जैसे ही pli को सर्च करोगे इस तरह का जो है pli का फर्स्ट पेज खुल के आपके सामने शो हो जाएगा। इसमें जो कस्टमर लॉगिन का ऑप्शन दिखाई दे रहा है इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। तो जैसे ही मैं कस्टमर लॉगिन का जो पेज के ऊपर क्लिक करूँगा, नेक्स्ट पेज मेरे सामने इस तरह का खुल के जो है शो हो जाएगा। इसमें आपने पहले से जो कस्टमर आईडी पासवर्ड जो बना रखी है वो इंटर करना है और इंटर करने के बाद में जो कैप्चा दिया हुआ है इसमें वो कैप्चा आपको इंटर करना है और नीचे जो है लॉगिन के ऑप्शन के ऊपर क्लिक कर देना है। यानी सबसे पहले आपको जो इसमें लॉगिन हो जाना है। तो जैसे ही मैं ये प्रोसेस करके लॉगिन हो जाऊंगा, इस तरह का जो पेज खुल के मेरे सामने शो हो जाएगा। इसमें आप देख सकते हो कि home, my profile, my policy, payments, service request, purchase a policy, tools and utilities और मिसलियंस, ये कई ऑप्शन आ गए। तो अभी हमारे को टूल्स एंड यूटिलिटीज़ का जो ऑप्शन है इसके ऊपर क्लिक करना है। जैसे ही मैं इसके ऊपर क्लिक करूंगा, क्लिक करते ही इसमें फिर कई सारे ऑप्शन जो है आपकी pli से रिलेटेड शो हो जाएंगे। अभी हमारे को income tax का सर्टिफिकेट डाउनलोड करने के लिए Income Tax Certificate सबसे नीचे से ऊपर सेकंड जो ऑप्शन है उसके ऊपर क्लिक कर देना है। जैसे ही आपको क्लिक करना है, आपको अपनी PLI Policy select करना है और ईयर यानी जिस भी साल का आपको सर्टिफिकेट डाउनलोड करना है वो आपको ईयर आपको सेलेक्ट कर देनी है। तो यहाँ पर देख सकते हो 2019 से लेके 2023 तक के जो सर्टिफिकेट जो है उपलब्ध है। तो ये करके और जो गेट सर्टिफिकेट का ऑप्शन है, गेट सर्टिफिकेट के ऑप्शन के ऊपर हमारे को क्लिक करना है। तो जैसे ही आप ये क्लिक करोगे, क्लिक करते ही जो हमारे सामने जो है income tax का सर्टिफिकेट तो इस तरह से आपको शो कर देगा। तो इसको आपको डाउनलोड के ऑप्शन के ऊपर क्लिक कर देना है। तो जैसे ही मैं डाउनलोड के ऊपर क्लिक करूंगा, इस तरह का जो सर्टिफिकेट डाउनलोड होकर शो हो जाएगा। इसमें आपकी पॉलिसी का पूरा का पूरा बायोडाटा आपको शो कर देगा। जैसे सबसे ऊपर जो है आपकी कस्टमर आईडी, इसके बाद में पॉलिसी ईयर, नाम, एड्रेस, इसके बाद में पॉलिसी नंबर, पॉलिसी ओनर और insured person, policy issue date, payment mode और इसके बाद में आपने कितने रुपए की पॉलिसी ली है वो भी आप देख सकते हो। आपकी मंथली पॉलिसी कितने रुपए डेबिट होती है वो भी देख सकते हो। इसके बाद में आपका जो है प्रीमियम कितना जमा हुआ है वो भी है। इसके बाद में आपको सीजीएसटी और एसजीएसटी कितना चार्ज लगा है वो भी देख सकते हो। और सबसे नीचे आप देख सकते हो कि टोटल अमाउंट रिसीव्ड वो भी है। और सबसे नीचे लास्ट में कॉलम दिया हुआ है total amount paid under section 80C, यानी ये इतना रुपये जो है, जैसे मेरे वाली पॉलिसी में ऐप्स में देख सकते हो कि इतना रुपया जो है अगर आप कहीं income tax का आईटीआर फाइल कर रहे हो तो आईटीआर में भी आप जो है इसको डाल सकते हो, इतने रुपए की आप 80C के अंतर्गत छूट भी ले सकते हो। तो दोस्तों इस तरह से आपकी अगर कोई भी pli या फिर आरपीएलआई में भी यही सेम प्रोसीजर है तो आप टैक्स छूट भी ले सकते हो। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद, थैंक यू। वीडियो से रिलेटेड कोई भी प्रॉब्लम हो कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें। Thank you.
दोस्तों वीडियो कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताएं। अगर वीडियो अच्छा लगा तो इसे ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें व मेरे यूट्यूब चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। Thank you for watching my video again. Thank.